एक बार भगवान अपने बच्चों को लेके गुमाने चल दिये गर्मियों का समय था एक बड़ी बगी चा में ठंडी ठंडी हवा चल रही थी तो भगवान एक ब्रक्ष के नीचे विस्राम करते होगे बच्चो अब तुम लोग खेलो हम जरा आराम करते तो बच्चे गैन खेलने लगे खेलते खेलते बच्चों की गैन कुगे में गिर गई बच्चे दोड़ करके आए प्रभू देखो हमारी गैन कुगे में गिर गई और कुगे में एक बहुत बड़ा गिरगिट पड़ा हुगा हमने देखा भगवान आये और गिर्गिट को कुगे से बाहर निकल वाए पर जैसे उस गिर्गिट का इस परस्किया उसका सरीर छूट गया और उस गिर्गिट के सरीर से एक दिब दैदी पिमान पुरुस प्रगट हो गया भगवान बोले को भवान? स्रीमान आप कौन है? तब उसने परचे दिया नगो नाम नरेंद्रोहं इक्ष्वाखो तन यप्रभो दाने स्वाख्याय माने सो यद ते कर्ण मस्प्रशं यद ते कर्ण मस्प्रशं महराज वो महापुरुस भगवान से कहता है कि आप कहीं भी दानियों की चर्चा करेंगे तो सबसे पहले आप मेरा ही नाम सुनेंगे आपने हमारा नाम जरूर सुना होगा भगवान बोले ऐसी क्या बिसेस्ता है आपके नाम की? परचे दो बोले महराज मैं एकश्वाकू का बेटा राजा नरग है नरग नाम से मेरी ख्याती है और दानियों में मेरे जैसा दानी साइद ही धरती पर कोई दूसरा हुआ हो? बोलो रहे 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 भगवान ऐसा क्या दान किया तुमने? तो बोले महराज सबसे ज़्यादा तुम्हें गवदान किया भगवान ने पूछा कितनी गायदान में दी है तो हसने लगा तो बोला महराज यावत्यस किता भूमेर यावत्यो दिवितार का यावत्यो वर्षधार आश्च तावती रद दास्म का महराज आकास के तारे कोई गिन सकता है बरसाथ की भूने भी साइद कोई गिन ले धरती के धूलकन भी संभवता कोई गिन पाए पर मैंने कितनी गायों का दान दिया ये कोई नहीं गिन सकता बगवान बोले गजब हो गया भाई कितनी गईया दान में देके गिरिगिट क्यों बन गया कितना दानी था तो पतन क्यों हुआ बिना पाप के पतन नहीं होता उन्हें क्या गड़बड किया बता लगता है बूड़ी ठेली गई अनको दान करतो होगो जो गाय काउ मतलब की ना रह जाए चलो महराज जी को दान कर देए ऐसे भी दानी होते है बोले नहीं नहीं महराज ऐसा मैंने नहीं किया तो कैसी गई आ दान में दी बोले पयस्वनी तरुणी शील रूप गुणो पपन्ना कपिला है मस्रंगी न्यायार जिता रूप्य खुरा सबत्सा दुकूल माला भरणा ददावह महराज पयस्वनी दूद देने वाली गायों का ही दान किया हो बगवान बोले हाँ बुढ़ापे में अंतिम बार दूद दे रही होगी बोले ना तरुणी नहीं नवेली गायों का दान किया हो तो लात मारती होगी इसलिए दान कर देए नहीं शील है रूप एकदम शुशील है गाय सुभावता सीधी होती है इसलिए ब्यवार में जो व्यक्ति बहुत सज्जन और सरल होता है उसे कहते है यह तो विचारा बिलकुल गव है इसका मतलब क्या है गव सरल ताकी प्रतिमूर्थी है सुभावता सीधी होती है वगवान वोले तो जर्सी गई आका तो दान नहीं किया अरे नाना महराज गुड़ों पपन्ना कपिला मैं बड़ी ही गुड़मती श्यामा गायों का दान किया हूं विशुप्द देशी गाय और सुद केवल गाय दान में नहीं दी हैम स्रंगी सोने से सिंग जड़ता था और मकितले आपट है उसी से बना रूपया पहले रूपयाए चांदी के ही हूगा करते थे किसलिए उसका नम रूपया पढ़ते थे हैं तो रूपया खोरा चांदी से खुर सजाता था और साबत्सsा जो अश्का बच्ड़ा होता था उससे भी दान में दे देता काय के साथ दे भगवान बोले तब तो तेरा पैसा दो नंबर का हुगा होगा बहुते लोग ऐसे होते हैं मिलावट करके घुम माल कमाते हैं और बाद में फिर धर्मार तो उसदाले भी चलवा देते हैं अरे भहिया तू बीमार करके फिर दवा खिला रहा है उससे अच्छा है कि तू बीमार कर नहीं बंद कर तो ऐसे भी तो तेरा पाप का पैसा होगा इसलिए तेरा पतन होगा बोले नहीं नहीं महाराज ऐसा भी नहीं न्याया अर्जेतां न्याय द्वारा अर्जित धनका दान किया हूँ पाप की कमाई नहीं दी वगवान बोले जब तेरे दान में कोई दोस नहीं था तो तुम गिर्गिट क्यों बना ये बता तब बोला माराज ये गलती अनजाने में हमसे हो गई थी क्या बोले एक ब्रहमण की गाय थी जो भाग करके मेरी गायों मिल गई मैंने उसे अपनी समझ के दूसरे ब्रहमण को दान कर दी ब्रहमण मुझसे गाय लेके जा रहा था जिसकी गाय थी वो ढूड़ता भिर रहा था दोनों आप उसमें ठकरा गए जिसकी गाय थी वो चिलाता हुआ बोला चोर कहीं के मेरी गईया लेके कहा जा रहा है उसने का तुझ पागल हुआ है मैं ब्रहमन तुझे चोर लग रहा हूँ मैं राजा से इसको दान में लेके आ रहा हूँ जूट बोलता है मेरी गईया राजा तुझे कैसे दान कर जाएगा भई राजा को क्या दिकार है मेरी गायदान देने का चलो राजा के पास दोनों जगडते राजा के पास आए अपनी अपनी समस्या सुनाए राजा की खोपड़ी खराब हो गई ये दोनों अपनी अपनी जगए सही बोल रहे हैं पर गड़बड हमसे हो गया राजा ने माफी मांगे हाज जोड़के का महराज अन जाने में मेरे से चुक हो गई आप एक के बदने में जितनी चाहे गईया ले जाएं और मुझे धर्म जंकड से बचाएं अब जिसकी गाय थी वो ब्रहमन बोला मैं कभी दान लेता ही नहीं हूँ मुझे तो मेरी गईया बापिस चाहिए और कुछ नहीं चाहिए आप जिसको दान दे चुके थे उन ब्रहमन से का कि इस गईया लोटा है तो हम दूसरी गईया दिये देते हैं बोले बाह राजन इसने इस गाय की पूंच पकड़के आपने संकल्प पूर्वग मुझे दान दी है अब ये गईया पर मेरा एक मात्र अधिकार है मुझसे आप बापिस नहीं ले सकते वो आपना तर्क दे राजा को इस समस्या का कोई समाधान नहीं मिला तो दोनों ब्रहमन रुष्ट होकर गाय राजा के पास ही छोड़के चलेगे तू समाल हमें नहीं चाहिए दान देता है कि जगड़ा करवाता है मरणो परांत राजा से यमराज ने पूछा कि राजन आप बड़े दानी है पर एक दोस्त तुम से हो गया है बहले ही भूल से ही सही पर भूल से भी कोई जहर खाले तो मरना तो बढ़ता है वस्तु सक्ती ज्यानी की अपेक्षा नहीं रखती तो तुम्हे दंड तो मिलेगा तो पहले ये बताओ पुण्य भोग होगे कि पाप राजाने का तो थोड़ा सा पाप है पहले इसी को भोगा दीजिए बस इतना कहती गिरगिट बनके गिरा आज पुण्य उद्य होगे वो सारे सुब कर्म तो आज प्रभू आपके दर्सन हो गए आपके इस पर ससेरे सारे बाप भी दुल गए अब मैं चलता हूँ और प्रणाम करता हुगा चला गया अब इस घटना से सोचने की बात है राजा की गलती क्या थिया वह से लोग यह तर्क करते कोई गलती राजा की नहीं थी भगबान यह सिक्षा देना चाहते है कि तुम कितने भी सदाचारी सही परंत अहंकार में भर के कार करोगे तो वो अभिमान तुम्हें कहीं न कहीं गिराएगा राजा दानी था इसमें कोई संदे नहीं महादानी था परंत दानी होने से कहीं ज़्यादा दाना भिमानी था मेरे ज़सा दाता दुनिया में कोई नहीं बगवान से भी कहता है महराच आपने मेरा नाम जरूर सुना होगा दानियों की कहीं चर्चा करो पहले नाम मेरा ही आपके कान में पड़ेगा यद दे करनमस्मुशम ये सब्दावली बता रही है कि ये कितना अहंकारी है व्यक्ति की वानी से ही उसके व्यक्तित्व का पता चल जाता है वह से लोग अहंकार में जो भरे रहते हैं उनकी सब्दावली ये अजीव होते है महराच यहाँ पर पूरे छित्र में कहीं भी मेरा नाम पूछ लीजिए पूरे छित्र में मेरा जूता पूछता है अपने मूँ से खुदे गई तो इस प्रकार के अहंकारियों का शब्द अलग गई होता है और भगवान यही बताना चाहते है कि देखो तुम कितने बड़े धर्मात्मा बुन्यात्मा हो पर अहंकार के कारण तुमारा कितना पतन हो गया एक बात बताएं सावन सफाई करता है धूल मिट्टी की चड़ सरीर से सब साफ कर देता है सावन से नहने से गंदगी साफ होती है पर अंतु सावन को भी सावधानी से न रखा जाए तो सावन में भी गंदगी लग जाती है दूल मिट्टी लग जाए तो साबुन भी खराब हो जाता है इसलिए साबुन के लिए भी साबुन दानी होती है कि साब करके रखो उसमें उसी प्रकार जिन सुब करमों से हमारा सोधन होता है परिमारजन होता है उन सुब कर्मों को भी भगवान की क्रपा की डिब्बी में रखना चाहिए क्योंकि यद क्रपा के बल पर सुब कर्म करोगे तो आपको सुब फल प्रदान होगा परन्त यद अपने अहंकार में भरके सुब काम करोगे तो सुब कर्म का भी अहंकार आपको गिरा सकता है बोलो रादे रादे